हेलो बच्चों, let's read the question. The question says diagonal AC of a parallelogram ABCD bisects angle A. Show that it bisects angle C also and ABCD is a rhombus. तो हमें ये एक पैरेललोग्राम दे रखा है जिसमें ये जो Diagonal AC है ये ∠A को बाइसेक्ट करता है, मीन्स ये जो दो एंगल्स हैं ये सेम है, ठीक है। अब हमें प्रूफ ये करना है कि ये ∠C को भी बाइसेक्ट करेगा, मीन्स C पर ये जो दो एंगल्स बन रहे हैं इन दोनों को हमें इक्वल लाना है। तो हम स्टार्ट करेंगे इसको। ये दो ट्राइंगल्स हमारे पास हैं ADC और ABC, इनको हम प्रूव करेंगे। सबसे पहले कॉन्ग्रुएंट, तो in triangle ADC and triangle ABC, इनमें हम ये देख सकते हैं कि साइड AD और BC दोनों बराबर हैं क्योंकि ये पैरेललोग्राम के अपोजिट साइड्स हैं, है ना। AD equal to BC because they are opposite sides of parallelogram. Okay, अब इसके बाद देखिए AC दोनों की कॉमन साइड है, है ना, AC दोनों ही ट्रायंगल्स के अंदर आ रही है, AC हो गई दोनों ट्रायंगल्स में कॉमन, और ये एंगल DAC और BAC ये दोनों एंगल बराबर दे रखे हैं हमें क्योंकि ये बाइसेक्ट कर रहा है ना ∠A को, तो एंगल DAC और BAC दोनों बराबर हो गए। एस AC bisects ∠A, ठीक है। तो अब हम ये कह सकते हैं कि बाय SAS कॉन्ग्रुएंस ये दोनों ट्रायंगल कैसे हो गए, ये दोनों ट्रायंगल हो गए हमारे congruent. Triangle ADC is congruent to triangle ABC। तो जब ये कॉन्ग्रुएंट हो गए तो इनके अदर पार्ट्स अपने आप बराबर हो जाएंगे। तो हम ये कह सकते हैं so angle DCA, DCA ये बराबर हो जाएगा BCA के, ठीक है ना, एंगल BCA के बाय CPCT। तो ये हमने फर्स्ट पार्ट प्रूव कर लिया कि ये जो C है, C पर बना हुआ एंगल बाइसेक्ट हो रहा है फ्रॉम Diagonal AC, है ना। सो AC bisects ∠C, ठीक है। तो ये फर्स्ट रिजल्ट हमारा आ गया, फर्स्ट रिजल्ट प्रूव्ड। अब इसके बाद सेकंड रिजल्ट के लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आ, ये जो दो एंगल्स बराबर आए हैं ना ए पर, इन दोनों को हमने x मान लिया, C वाले भी दोनों एंगल्स हम बराबर ले आए हैं, इन दोनों को हमने y मान लिया। मीन्स हमने ये सपोज कर लिया इस तरह से कि angle DAC equal to BAC equal to X और DCA equal to BCA BCA equal to Y, ठीक है। तो अब पैरेललोग्राम में हमें पता है ना कि अपोजिट एंगल सेम होते हैं, है ना, अपोजिट एंगल सेम होते हैं, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं कि x प्लस x, भाई पूरा एंगल A और पूरा एंगल C सेम होगा ना, तो x plus x equal to y plus y हम ले सकते हैं, है ना। हम opposite angles of parallelogram are equal, तो हम ले सकते हैं x plus x equal to y plus y means two x equal to two y. तो x और y दोनों इक्वल आ गए, है ना। अब x को देखिए हम क्या लिख सकते हैं, जब x और y इक्वल आ गए तो अगर हम इस ट्राइंगल ABC को देखें तो इसमें दो एंगल सेम हो गए, और जब दो एंगल सेम हो गए तो इसके करस्पॉन्डिंग साइड्स जो हैं, एंगल के करस्पॉन्डिंग साइड्स कौन कौन सी हैं, y के अपोजिट साइड है AB और x के अपोजिट साइड है BC, तो AB और BC सेम हो जाएंगी, ठीक है ना। तो यहाँ पर अब AB और BC भी सेम हो जाएंगी, AB और BC इसलिए सेम हो जाएंगी because they are opposite sides of equal angles in triangle ABC। अब जब AB equal to BC हो गई, है ना, तो ये जो हमारा, अ, rhombus था इसमें AB equal to BC आ गया। इसी तरह से AD equal to DC कह सकते हैं, है ना, इसी तरह से हम कह सकते हैं AD equal to DC। Similarly we can say, similarly हम कह सकते हैं AD equal to DC means all the sides of parallelogram are equal. जब सारी साइड्स इक्वल हो गई तो it is a rhombus, it is a rhombus. ये हमारा सेकेंड पार्ट प्रूफ, ठीक है। तो ये कंप्लीट हो गया। Hope you understand it well. Thank you.